हलो, गाइनकॉलिजिस्ट डॉक्टर सिना बोल वहीं है, डॉक्टर आपसे बात करना था, ये वाइफ प्रेगनेंट है, किसे मन्सकी प्रेगनेंट है, चार महीने हो गया, अच्छा, ओक्या, समझ नहीं आरा, कैसे आपको बताएं, क्योंकि आप माहिन मत करना पता तो चल जा कॉंप्रिकेशन कोई नहीं है, लर्की है तो, ये कैसे बात कर रहे हो आप, क्या बात कर रहे हो, मेरा ताइम मत वे, इसको बता रही हूँ, मैं तुम इस चेल कर वादूगी, ऐसा तुम पहले नहीं हो, लर्की है, तुम समझ में नहीं आरा है, तुम एक काइनोकॉलिजिस् कि मेरी बीजी जो है, उसको लड़की होने वाली है, तो आप अबोर्शन करा दे, आप किसी बात कर रहे है, लड़का चाहिए होगा आपको, नहीं, लड़का नहीं, लड़की ही चाहिए दे, तुम फिर क्यों करा रहे हो आप वार्शन, क्योंकि रेप हो जाएगा इसका, डॉक्टर, मैं ये नहीं चाहता कि इसका रेप हो जाएगा, आइम सो सॉरी डॉक्टर, मैं नवेद बोलाओं रेडियो मिर्ची से, और मुझे मालूम है कि आपके पास कॉल्स आती होगी, लेकिन उनकी बज़ा यही होती होगी, कि मैं दहेज नहीं दे सकता, या मैं लड़ कि बच्ची का रेप हुआ, आठ महेनी के बच्ची होती कितनी है, अगर वो तंदरुस्त ना हो, इनसान के एक हाथ में आ जाती है, उसका रेप हुआ है, मैंने आपका वक्त भी ले लिया, लेकिन मैं बताना चाहरा हूँ सबको कि ये होने लगेगा, वरना इस चीज़ को बंद करवा दो, मेरी समझ मैं नहीं आता है, ये स्ट्रोगन देखने के बाद लोग खुश हो जाते, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, क्यों, क्यों हम पहले ही जाहिर कर देते हैं कि बेटिया कमजोर हैं, पढ़ी लिकी भी नहीं है, इनको बचाना भी है, ऐसे स्ट्रोगन क्यों नहीं मनते के बेटे को बताओ और ना माने तो थपड़ लगाओ, और जितने लोग इस बात को मानते थे ना, कि लड़की घार से बाहर निकलती ह तो रेप होता है, उसके रिष्टेदार ने बेड्रूम में घुसके उसके बच्ची के साथ रेप किया, जब इसके माबाप ने इस बच्ची को देखा तो फून में लत्पत पड़ी थी, पूरा हॉस्पिटल गुंच गया थे इसकी चीक से, और हिंदो मसलिम, आप करते रह ये अपना काम, एक दूसरे को बुरा भला कहने में, और जलूस निकाल के एक दूसरे को मारने में, अगर शर्म है ना थोड़ी सी, तो इनसे जदा खतरनाक जो हमारे मुल्क में हो रहा है, कि बच्चियों के रेप जो करते हैं, उन जानवरों को जाके सबक सिकाओ, उतनी भ आवाज सुन रहा है ना, और इसको ये लगता है, कि लड़कियां देर रात घर से बाहर निकलती हैं, तो रेप होते हैं, तो मुझसे बात कर ले, मैं खिसम खा रहा हूँ, अगर इसमें मुझे हरा दिया इस चीज़ में, तो जिन्देगे में कभी रेडियो पे नहीं आउं सोशल इशू है, इसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, तो रेली अनफॉर्चनेट